जब समाजवादी पार्टी की सरकार थी, सब सारे थानेदार तो यादव हुआ करते थे।
वो सब यादव होते थे, लेकिन आज थाने कौन चला रहे हैं? आज थाने में कौन, उनके नाम क्यों नहीं बता रहे?
जो गड्ढे वाली है वो आपकी प्रस्तावित नहीं थी, जो बनी हुई है वो आपकी प्रस्तावित थी। मतलब मीठा मीठा खाया जाए, कड़वा कड़वा थूकते हैं, काम करते रह जाएंगे, दिखा दिखा के वोट ले जाएंगे।
108 नंबर, 102 नंबर, 100 डायल, ये किसने चलवाई जिन्हें आप आज डीजल नहीं दे पा रहे हो?
2017 से पहले तब मुजफ्फरनगर के दंगे हुए, आगरा की बात करते हैं, कानपुर की बात कर देते हैं, कहते हैं कि जब 2017 के बाद हमारी सरकार बनी बीजेपी की, तब दंगा एक भी नहीं हुआ।
इस समय रोजगार पर बात क्यों नहीं चर्चा हो रही है? निजीकरण पर चर्चा क्यों नहीं हो रही है?
आपको नहीं लगता है कि मनीष हत्याकांड हो, इसके साथ कहीं की गोरखपुर की बात हो, अब कासगंज की बात हो, आप ठोकते ठोकते आम लोगों को ठोकने लगे? गलत करेगा उसको सजा मिलेगी, सजा कौन देगा? न्याय कानून प्रक्रिया है वो सजा देगी, या फिर बीजेपी की सरकार जो है वो सीधे कहेगी ठोक दो?
जो बाबा की ठोको नीति है, अब इस समय ठोको नीति में वो कौन से पुलिस वाले हैं?
मैं आपसे पूछ रहा हूँ, नहीं आप बताइए किस बिरादरी का?
तो अभी थोड़ी देर पहले आप वो उसी बिरादरी का, जिसका पहले थाना चलाया वो यादव बिरादरी का।
आप किस बिरादरी, किस बिरादरी का, किस बिरादरी का? यादव बिरादरी। मैंने तो पूछा ही नहीं, आप खामा खाम में तारीफों के पुल गढ़ दिए और फिर कहा किस बिरादरी का, कह रहे यादव बिरादरी का।
हाल में ही अल्ताफ का जुड़ा है, जिनके साथ एक कहीं ना कहीं गलत हुआ है, मैं ये समझता हूँ, क्योंकि अगर वो दोषी होता तो वो संभवतः सुसाइड नहीं करता।
देश के सबसे बड़े सूबे uttar pradesh में इस वक्त जो हवा बह रही है, दरअसल वो सियासत की हवा है, और ये सियासत की हवा तब तक बहने वाली है कि जब तक मतपेटी का खुला ना हो। जब मतपेटी खुलेगी तब ये सियासी जो लड़ाई है कहीं ना कहीं जाकर थमेगी। ये क्लाइमेक्स का सीन होता है। हमारी uttar pradesh की जो चुनावी यात्रा है वो यथावत जारी है। पश्चिमी uttar pradesh से होते हुए अवध क्षेत्र में हम लगातार घूमे। इसके बाद आज इस वक्त हम लोग कासगंज के अमापुर विधानसभा में हैं। यहाँ जानेंगे कि क्या कुछ वो काम थे जो यहाँ पर सरकार में रहने के दौरान बीजेपी करवा पाई। इसके अलावा बाकी जो विपक्षी हैं वो क्या कुछ आरोप लगाते हैं कि क्या वो काम थे जो उन्होंने किए और दरअसल ये नहीं करवा पाए। यूं तो हर सरकार में ये चीज देखी गई है कि जो विपक्ष होता है वो हर काम से खुश नहीं हो सकता, क्योंकि विपक्ष का वो काम है, विपक्ष की वो भूमिका है। और सरकारें लगातार अपनी पीठ थपथपाती रहती है कि हमने हर वो काम किया जो दरअसल हमने वादे के रूप में थाली में परोसा था, लेकिन जो थाली में परोसा था वो पूरा हुआ या नहीं हुआ। इसी वाद विवाद पर आज का ये कार्यक्रम है। अमापुर विधानसभा है, यहाँ पर पार्टी के कार्यकर्ता के साथ साथ जनता भी हमारे साथ मौजूद है। एक बार जोरदार तालियां हो जाए आप सभी के लिए कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। तो इनके साथ ही साथ हमारे साथ सम्मानित नेतागण भी मौजूद हैं। हमारे कार्यक्रम की संरचना है कि नेता अपना परिचय खुद कराते हैं ताकि उनका एक मैसेज जा सके कि आप हमको जानिए और समझिए। एक बार अपना परिचय करा दीजिएगा।
मैं हरिओम वर्मा, जिला पंचायत सदस्य हूँ, भारतीय जनता पार्टी से हूँ।
ठीक है, आप भाजपा से हैं, और आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। आप परिचय दीजिएगा।
मैं राजकुमार यादव, वरिष्ठ सपा नेता, जिला कार्यकारिणी में विशेष आमंत्रित सदस्य हूँ।
ठीक है, आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में और आप अपना परिचय करा दीजिएगा।
लोधी मनोज कुमार राजपूत, आम आदमी पार्टी प्रत्याशी।
ठीक है, आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। सबसे पहले सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करेंगे, उसके बाद आप में से कोई भी कुछ कहना चाहता होगा तो कह देगा। पहले एक एक कमेंट जाएगा, वर्जन लेंगे, फिर आगे की बातचीत जो है वो आगे बढ़ाएंगे। चूंकि आप सत्ता में हैं, आपकी जो सत्ता का रथ है वो पूरे 5 साल यूं ही प्रदेश में चलता रहा। अब परीक्षा की घड़ी है, परीक्षा की घड़ी है, तो ये बताइएगा कि वो कुछ काम 2 पॉइंट में जिनको लेकर आपको लगता हो कि ये काम जो थे हमारी सरकार ने कर दिखाए, बाकी विपक्षियों में दम कहाँ था।
जब भारतीय जनता पार्टी की 2017 में सरकार बनी थी, तब ये समाजवादी, बहुजन समाजवादी कभी लाल टोपी लगाते हैं, कभी सफ़ेद टोपी लगाते हैं,
गमछा तो आप भी डालते हैं, उसमें क्या है?
लेकिन इनकी गुंडागर्दी के दम पर भारतीय जनता पार्टी की uttar pradesh में 325 सीटें आई थी और समाजवादी का किला ध्वस्त हो गया था। आज भारतीय जनता पार्टी विश्व की वो पार्टी है जो कि आज 18 प्रदेशों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। 2017 में प्रचंड बहुमत के साथ सरकार बनी थी। आज 2022 में 300 से ऊपर सीटें जीतेगी भारतीय जनता पार्टी। माननीय मुख्यमंत्री जी को हाथ,
नहीं, ठीक है, ये सब मेरे को समझ में आ गया। मैं ये जानना चाह रहा था वो 2 काम बता दीजिए जो आपने इस विधानसभा क्षेत्र में देखे हो, आपकी सरकार ने कराए हो, जिनको लेकर आपको फख्र होता हो।
आज हमारी सरकार में साबर से अमापुर तक 2 लेन सड़क अमापुर विधानसभा में है। कासगंज से अमापुर सिंगल रोड, गंडुड़वारा से पटियाली बाईपास होते हुए सोरों तक 4 लेन रोड। आज तक सरकारें समाजवादी की भी रही, बसपा की भी रही, आज तक उन्होंने हमारी विधानसभा में कोई काम नहीं किए। बसपा से 2 बार एमएलए भी रहे हैं यहाँ।
ठीक है, ठीक है, समाजवादी पार्टी के नेताजी मौजूद हैं, इनसे भी बातचीत करें, लेकिन इससे पहले एक चीज देखना चाहेंगे कि नेता जब अपनी उपलब्धियां गिनाते हैं तो 4 लेन सड़क, 2 लेन सड़क, चिकनी सड़क, पट्टी सड़क, ऐसा लगता है थोड़ी देर बाद बोल देंगे हवा में भी सड़क बनवा दी इन्होंने। ठीक है, चलिए आप बताइएगा, आप सत्ता में थे, अब विपक्ष की कुर्सी पर बैठे हैं, वो चीज जो आपको लगता हो कि जो सत्ता पक्ष में बैठे हैं वो नहीं करवा पाए, इसलिए आप जो है इस बार एंट्री मारने वाले हैं।
सबसे बड़ी बात तो ये है, हमारे साथ ये भारतीय जनता पार्टी वालों को लाल टोपी से बड़ी तकलीफ है, क्योंकि हमारे भाई ने लाल टोपी से ही शुरुआत की है। रही बात विकास की और गुंडागर्दी की जो बात कर रहे हैं, तो मैं तो एक टू the point बात करना चाहता हूँ और आपके चैनल के माध्यम से, मीडिया के साथियों के माध्यम से, कि 2000 मतलब जो है हमारी जो गवर्नमेंट थी, तब के 5 साल के और अब इनके 4.5 साल के आपराधिक आंकड़ों का तुलनात्मक विवरण निकलवा लें, विकास कार्यों का तुलनात्मक विवरण निकलवा लें और ये देख लें कि इनके कार्यकाल में भय, भूख और भ्रष्टाचार कितने बड़े, जो काम ऐसा कोई थाना, तहसील, अस्पताल कहीं कोई जो बिना पैसे के कोई काम होता हो, चारों तरफ लूट खसोट मची।
ये लोग फिर काउंटर करते हैं कि जब समाजवादी पार्टी की सरकार थी सब सारे थानेदार तो यादव हुआ करते थे।
लेकिन अब कौन है? उस समय तो वो रिश्तेदार थे, वो सब यादव होते थे, लेकिन आज थाने कौन चला रहे हैं? आज थाने में कौन, उनके नाम क्यों नहीं बता रहे?
नहीं, तब यादव थे, आप मानते हैं इस चीज को?
समाजवाद नहीं, मैं ये यादव तो आज भी है, कहाँ चले जाएंगे? योगी जी ने पाकिस्तान भिजवा दिया किसी यादव को? वही जो यादव, ये हो सकता है कि वहाँ पर थाने से हटा के सावर भेज दिया हो, सावर से हटा के कासगंज भेज दिया हो, लेकिन जो सरकारी सेवा में और सारी बेईमानी और सारे आरक्षण से छेड़छाड़ के बाद भी आज भी जो भर्ती हुई है उनमें अगर देखेंगे तो कम नहीं आए वो लोग भी। और सारे फोर्सेज में मैं समझता हूँ कि उसको कौम की जो भागीदारी है, जो तैयारी है वो है। लेकिन हमारे सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट में जज नहीं है, IAS IPS हमारी भागीदारी, असली लड़ाई यही है और उससे ध्यान भटकाने के लिए ये बात करते हैं। रही बात विकास की, तो मैं आपसे एक अर्ज करना चाहूँगा कि आप माया एटा आए हैं या कासगंज जमापुर के लिए?
एटा से
आप एटा से आए हैं तो मान्यवर कृपया आप ही बता दें कि आपने इनकी जो सड़क है उसका क्या हाल देखा, कितने।
हमने तो हाल देख लिया, काफी बेहाल नजर आ रहा था।
नहीं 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 नहीं, मैं तो आपके ही माध्यम से कह लेता हूँ, इनने जो विकास किया है।
हम तो ये समझे कि अब गाड़ी से आए तो गाड़ी की तबीयत खराब हो गई, तो गाड़ी की तबीयत यूं खराब हो गई कि सड़क की तबीयत खराब है। हाँ,
एक निवेदन और करना चाहूँगा कि ये जो सड़क बता रहे हैं मान्यवर, ये सड़क समाजवादी पार्टी की प्रस्तावित थी, ये बात अलग है कि इनने नहीं नहीं
जो टूटी है वो प्रस्तावित आपकी नहीं थी, जो गड्ढे वाली है वो आपकी प्रस्तावित नहीं थी, जो बनी हुई है वो आपकी प्रस्तावित थी।
नहीं, वो भी थी, लेकिन वो नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है, वो भी बनती, वो भी बन जाती।
मतलब मीठा मीठा खाया जाए, कड़वा कड़वा थूकते हैं,
और वो सड़क एटा से लेकर के लालपुर तक जो बनी है नदी से पहले तक, वो भी समाजवादी पार्टी नहीं प्रस्तावित नहीं है, बनी भी समाजवादी, समझ गए।
वो आपकी प्रस्तावित है। उसके बाद जो गड्ढे वाली है वो आपके द्वारा बनाई गई।
लेकिन वहां पर ये चूंकि विधानसभा बदल गई या हमारा MLA नहीं था, समझे, तो यहाँ के MLA ने काम नहीं किया, ये उनकी वो रही नाकामी, समझे।
तो ज्यादातर सड़कें जो है वो गड्ढे वाली है, तो मतलब ज्यादातर सड़कें इनने उन्हें बनाई हैं, अच्छी सड़कें कम है, मतलब आपने कम बनवाई हैं।
अच्छी सड़कें बनी ही नहीं कहीं हमने, नहीं नहीं, सारे जितने बढ़िया सड़कें हैं, फोर लेन सड़कें सब हमने ही बनाई हैं। ये जो एटा से कासगंज के लिए रोड बनी है वो समाजवादियों ने बनाई है, समझे। और सिकंदर राव वाली है वो समाजवादियों ने बनाई है। लेकिन जहाँ इनका विधायक था वहाँ वो नहीं करा पाया उस काम को, जो हमारी प्रस्तावित थी उसमें भी कट गई।
आपने सारा काम करवाया, दरअसल वो तो बस फीता काटने का काम कर रहे हैं, आप यही कहना चाहते हैं। आप नई पार्टी है, आप परिचय के क्षेत्र में, आप दरअसल अभी जनता को ये बता रहे हैं कि हम भी हैं, और दिल्ली की वो दुकान दिखा रहे हैं कि दिल्ली को देखो हम भी हैं, और आप uttar pradesh में धीरे धीरे काम शुरू कर रहे हैं। लेकिन बीजेपी के और सपा के जो लोग हैं वो कहते हैं कि आपके तो पार्टी कार्यालयों में भी नींव भरने का काम चल रहा है, अभी तो ईंटें लगाई जा रही हैं, कब पार्टी कार्यालय बनेंगे, कब उसमें लोग आएंगे, कब कैडर बनेगा, कब आप वोट के उस पर आ पाएंगे मैं खाने में, बताइए।
हमारा जो <clears throat> party का जो सिस्टम है वो दिखाने का कम है, काम करने का ज़्यादा है।
आप काम करते रह जाएंगे, दिखा दिखा के वोट ले जाएंगे।
ऐसे जनता बेवकूफ़ नहीं है, समझदार हो चुकी है। सबको पता है कितनी सड़कें बन चुकी हैं और कितनी अधूरी है। सिवाय झूठ बोलने के अलावा किसी सरकार ने काम नहीं करे, और काम कर रहे होते तो दूसरे को आने की ज़रूरत ना पड़ती। कभी कहते बीजेपी का विधायक था यहाँ, कभी कहते सपा का विधायक था, तो फिर जो बीच में जो रोड टूटा हुआ पड़ा है जिस रास्ते से आए वो किसके खाते में जाएगा भाई? इसके लिए पाकिस्तान से सरकार तो ही नहीं आएगी भाई। सरकार तो चाहे सपा की रही चाहे बीजेपी की रही, खाते तो दोनों के बराबर ही नहीं, जो दोनों ने राज करा है uttar pradesh के अंदर, फिर सड़क क्यों नहीं बन पा रही?
ठीक है, आप क्या करेंगे? ब्लूप्रिंट क्या है, सॉल्यूशन क्या है,
क्या हमारा ब्लूप्रिंट क्या है कि जो लोग आप लोगों को लीपापोती कर चलाते आ रहे हैं वो लीपापोती नहीं चलेगी। जिस दिन आम आदमी पार्टी की सरकार आएगी तो लोगों को नज़र में आ जाएगा कि हम लोग करने क्या है।
क्या क्या करेंगे, कुछ बता, तीन बातें बताइएगा।
क्या हमारा जो आज हमारा जो क्षेत्र में युवा लोगों को और बच्चों के लिए हमारा है, मेन हमारा शिक्षा का मोटो है। हम लोगों किसानों के लिए उपलब्धि है कि जो हम लोग बिजली किसान गरीबों के लिए बिजली हम लोग जब हमारी सरकार बनेगी तो हम uttar pradesh के अंदर 300 यूनिट बिजली मुफ्त देंगे।
बिजली में क्या है? आम आदमी पार्टी के लोगों को कहीं भी मुलाकात करो, देश के किसी भी कोनों से, बिजली बहुत तेजी से निकलकर सामने आती है। आप गोवा में जाते हैं तो कह देते हैं कि 200 यूनिट फ्री, 300 यूनिट फ्री। आप पंजाब चले जाते हैं 200 यूनिट फ्री, 300 यूनिट फ्री। Uttarakhand चले जाते हैं 300 यूनिट फ्री। एक बात बताइए, आपकी पार्टी सच में जनता के लिए काम करती है, बिजली विभाग से कुछ संबंध है, या फिर जो अरविंद केजरीवाल जी थे वो पहले IRS अधिकारी ही थे, या फिर किसी बिजली विभाग में काम करते थे? ये बिजली का क्या तालमेल है आपका? बड़ा बांटते रहते हैं मुफ्त में।
तालमेल यह है कि देखिए सभी चाहे सपा के नेता हैं चाहे भाजपा के नेता हैं, इनके खर्चे ज़्यादा हैं, हमारे खर्चे नहीं हैं। तो हम आप
ठीक है, आप ये कह रहे हैं कि जनता के पैसों का वापस जनता को देंगे बिजली के रूप में, तो मुफ्त नहीं है वो, फिर मुफ्त का शब्द का प्रयोग क्यों?
मुफ्त बेसिकली ये भी तो वही काम कर रहे हैं ना, हम तो कर ही नहीं, हमारे पास तो खर्चे ही हमारे बहुत कम है
आप नहीं कर रहे, क्या नहीं कर रहे आप जो वही कर रहे हैं?
भाई। आज इनके एक विधायक होता है उसके पास 2 कांस्टेबल है। हमारे आम आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी के पास आज भी एक भी सिक्योरिटी नहीं है। uttar pradesh में कल कासगंज में आए थे राज्यसभा सांसद जी, एक भी उनके पास सिक्योरिटी नहीं है।
सिक्योरिटी तो देखिए लॉ एंड ऑर्डर का मसला है कि अगर किसी के साथ कुछ हो भी जाता है तो लॉ एंड ऑर्डर बिगड़ने की भी स्थिति रहती है। आप में से कोई भी कुछ भी कहना चाहेगा तो उस वक्त अपना हाथ ऊपर करिएगा, उस पर सवाल लेंगे। हाँ जी बताइए, नाम बताइएगा पहले, फिर आप बात।
रुद्र प्रताप सिंह सोलंकी, मंडल अध्यक्ष भाजपा महापुर। मैं आपसे समाजवादी पार्टी से <clears throat> एक सवाल कर रहा हूँ कि ये कह रहे थे कि रोड मतलब हालत जो रोड की है वो अब इस बार, पिछली बार जब एटा का रोड बना था तो आधा रोड क्यों छोड़ दिया गया इधर का? आप ये कह रहे हैं इधर उनका विधायक नहीं था, मतलब भेदभाव से सरकार काम कर रही है। ये भाजपा सरकार है, सबका साथ सबका विकास कर रही है। तो मैं आपसे जवाब मांग रहा हूँ कि पिछली बार क्यों?
जवाब दीजिएगा उनका, जवाब दीजिएगा। आप भेदभाव के साथ काम कर रहे हैं, सामंजस्य नहीं बैठा पा रहे।
हमारी पार्टी ने कभी भेदभाव से काम नहीं किया, कभी हम लोगों ने अंगड़े और पिछड़े की बात नहीं की, हमने सबके साथ लेके चलने की बात की। हमारी पार्टी ने हमें सांप्रदायिक सौहार्द बनाने की बात की और ये सड़क भी पूरी प्रस्तावित थी, लेकिन यहाँ के विधायक ने इंटरेस्ट नहीं लिया और उतना पैसा बीच में रह गया चूंकि हमारा यहाँ MLA नहीं था।
ठीक है, आपने सांप्रदायिक, ठीक है, आपने सांप्रदायिक सौहार्द की बात की। हाँ
दूसरे मैं एक सवाल करना चाहता हूँ, रुद्र प्रताप सिंह जी से कि ये 108 नंबर, 102 नंबर, 100 डायल ये किसने चलवाई जिन्हें आप आज डीजल नहीं दे पा रहे हो, जो कंडम हो गई उनकी मरम्मत नहीं करा पा रहे हो, तो ये किसकी then थी? ये समाजवादियों की देन नहीं थी क्या? ये केवल समाजवादी पार्टी के लोगों के लिए चलाई गई, आप लोगों को लाभ नहीं मिल रहा था इससे, तो ये इसमें भेदभाव की कहाँ से बात
आपकी योजनाओं पे ये लोग आज पलीता लगा रहे हैं। ठीक है, आपने सांप्रदायिक शब्द का प्रयोग किया था इसलिए पूछता हूँ, आपने कहा कि हमारी सरकार जब थी तब सांप्रदायिक सौहार्द जो था वो मुकम्मल था, एकदम भरपूर तरीके से। लेकिन लोग कहते हैं कि जब आपकी सरकार थी 2017 से पहले, तब मुजफ्फरनगर के दंगे हुए, आगरा की बात करते हैं, कानपुर की बात कर देते हैं, कहते हैं कि जब 2017 के बाद हमारी सरकार बनी बीजेपी की, तब दंगा एक भी नहीं हुआ।
नहीं? ये दंगा ये लोग कराते हैं। दंगा जब हमारी
तो आप कानून व्यवस्था संभालने में विफल थे, आप लॉ एंड ऑर्डर संभाल नहीं पाते थे, तो दंगा कैसे कर दिया फिर इन्होंने?
नहीं थे, हमने संभाला, हर जगह संभाला, लेकिन ये तो इनका काम है। ये जो है नफरत, लोगों में नफरत फैलाना, सांप्रदायिक सौहार्द को बिगाड़ना, हिंदू मुस्लिम की बात करना, मंदिर मस्जिद की बात करना, रोटी रोजी की बात ये नहीं करते।
तो अब इनकी सरकार है तब क्यों नहीं कर रहे? वही तो ये लोग कह रहे हैं कि अब दंगे नहीं हो रहे, पहले दंगे होते थे।
अरे भाई क्यों नहीं हो रहे? अब ये कराते थे, अब ये सरकार में नहीं करा रहे इसलिए नहीं हो रहे। जब ये कराने लगेंगे फिर हो जाएंगे,
ठीक है, तो अब तो ठीक है, आपकी सरकार आएगी तो फिर से होंगे, क्योंकि ये करा देंगे।
नहीं होंगे। नहीं, अगर ये कराएंगे तो सख्ती से निपटा भी जाएगा।
पहले नहीं निपट पाए थे,
नहीं है, बिल्कुल क्यों नहीं निपटे हुई, बिल्कुल बिल्कुल नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, दंगे हो गए ये तो।
नहीं निपट पाए, पहले विफल रहे, तो दंगे कैसे हो गए?
अब कानपुर में कैसे कांड हो गया वहाँ? नहीं नहीं शंकर, मैं ये कह रहा हूँ कि uttar pradesh आज इतने बड़े बड़े कांड हुए, पुलिस किसकी आई होगी?
मैं दंगों की बात कर रहा हूँ, तो कानपुर के कांड आपने थोड़ी ना करवाया है, कानपुर का कांड आपने थोड़ी ना करवाया है, कानपुर का कांड आपने थोड़ी ना करवाया, लखीमपुर खीरी आपने थोड़ी ना करवाया, लखीमपुर खीरी आपने नहीं करवाया।
ये लखीमपुर खीरी में किसने करवाया? लखीमपुर खीरी में किसने करवाया? वो मंत्री किसका है जिसका आज तक इस्तीफा नहीं हुआ? मेरी बात सुनिए, वो किसने करवाया?
आप
किसानों को किसने मरवा दिया? किसानों के ऊपर ये तो गाड़ी चढ़ा देते हैं, समझे? आज तक मंत्री का इस्तीफा नहीं होता। फॉरेंसिक लैब से ये सिद्ध भी हो गया कि मंत्री के बेटे।
उन सब पर आएंगे, सब पर आएंगे नेताजी, सब पर आएंगे, धीरे धीरे सब पर आएंगे।
नहीं तो क्या हो रहा है
अभी दंगों का सवाल था, आपकी सरकार में दंगे हुए, इनकी सरकार में दंगे नहीं हुए, ये ऐसा कह रहे हैं।
ये दंगा ही कराने वाले लोग हैं, दंगा कराते हैं।
आप विफल रहे, आप लॉ एंड ऑर्डर नहीं संभाल पाए, ये है।
नहीं बिल्कुल संभाल नहीं, क्यों नहीं संभाल पाए? हमारी सरकार में जहाँ जहाँ दंगा हुआ कंट्रोल किए तुरंत, लेकिन ये लोग आग लगा के ये चले जाते थे पीछे पीछे हम लोग।
ठीक है, आपकी सरकार आएगी, आपकी सरकार आएगी तो फिर से आग लगाएंगे, फिर से दंगे हो जाएंगे। ठीक है, हाँ बताइए।
ऐसा कोई रोड नहीं जिसमें 3 किलोमीटर ना छोड़ा गया हो। 3 किलोमीटर छोड़ के वो विधायक को दिया जाता था हर रोड पे। महापुर से पटियाली बना, सिरपुरा से पटियाली, उसमें भी 3 किलोमीटर छोड़ दिया। महापुर से सिरपुरा बना, उसमें भी 2 किलोमीटर छोड़ दिया। एटा से
चलिए ठीक है, छोड़ ठीक है, वो कह रहे हैं कि छोड़ देते थे आप। हाँ ठीक है, बताइए।
ऐसा है, सुनिए भाई पत्रकार महोदय,
नहीं नहीं, देखिए देखिए भैया, देखिए एक काम करिए, सुनते रहिए, सुनने के बाद सवाल जवाब जो है माइक पर ही रहेंगे। ठीक है, हाँ
सभी मीडिया के बंधुओं, जब समाजवादी की पार्टी सत्ता में थी तो इनको वो नशा था, वो आज वो नशा नहीं झेल पा रहे हैं।
अच्छा,
uttar pradesh को बीसों साल तक समाजवादी की सरकार नहीं आएगी।
विकास की बात करते हैं कि हमने विकास किया है। जब समाजवादी की सरकार थी तो एटा हमारा जिला था, इसका पैसा जोगिंद्र सिंह कंपनी ने निकाल लिया और सड़क बनी नहीं, और बिना बनाए पैसा भी निकाल लिया।
ये गलत आरोप है। सड़क बनी ऐसा कह सकते हैं?
और आज तक जो भाई साहब हमारे बता रहे हैं, आज तक वो सड़क आज भी टूटी पड़ी है जो आप आए हैं एटा से।
नहीं,
ठीक है, वो जो टूटी सड़क की आप बात कर रहे थे, ये कह रहे हैं कि आपकी जब सरकार थी तो आपने पैसा निकाल लिया।
नहीं, गलत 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 आरोप है। जहां तक वो रोड बनी है उतनी ही स्वीकृत थी। इधर फिर हमारे पर वो एटा विधानसभा लगती है और एटा विधानसभा में समाजवादी पार्टी का विधायक था, या हमारा एमएलए नहीं था,
हाँ नहीं,
आज उस काम को हमारी सरकार का पूरा करा रही है। 3 किलोमीटर इन्होंने छोड़ा था वो रोड।
ठीक है, आपने 3 किलोमीटर छोड़ा था ऐसा कह रहे हैं,
कोई जानबूझ के नहीं छोड़ा। वो यहाँ के एमएलए, नहीं गलती से नहीं छूट गया, यहाँ के एमएलए ने इंटरेस्ट नहीं लिया।
गलती से छूट गया।
इन्हीं का एमएलए था, आज पटियाली से एमएलए वो, आज भी भारतीय जनता पार्टी से ही वो आदमी यहाँ से जो है ट्रांसफर होके पटियाली पहुंच गया है। इन्हीं का एमएलए
ठीक है, आप लोग एक दूसरे पर, आप लोग कह रहे हैं कि मेरी शर्ट साफ है, मेरी शर्ट सफेद है, दूसरे की शर्ट काली है। एक चीज आपसे कहना चाहूंगा, अभी आ रहा हूं, बिल्कुल आ रहा हूं, आप पर आ रहा हूं। एक चीज आप समझिए, इन लोगों की चर्चा देख रहे हैं, बहस देख रहे हैं, बड़े बड़े मुद्दों पर लड़ रहे हैं, लड़ाई लड़ रहे हैं, बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, आप कहाँ कैसे टिकेंगे?
आप इनसे पूछिए कि जो कासगंज से राज कोल्ड स्टोर से अमापुर तक रोड आया है वो कितने मीटर पास था और कितना बना हुआ है। आप वहाँ पर जिस दिन भी बारिश हो जाती है शायद एक 3-3 घंटे 4-4 घंटे जाम एक देहात के सिटी में हो रहा है, तो क्यों हो रहा है?
नहीं, आरोप पर बात नहीं, आप देखिए नेता हैं, आप इसकी समाधान पर बात करिए।
नहीं, समाधान ये है ना कि इन्होंने चोरी करी है।
नहीं, आपके पास क्या है, आपके पास क्या है?
रोड हमारा 5 मीटर इन्होंने रोड पास कराया, अरे 3.5 मीटर रोड पास है, क्यों?
ठीक है, देखिए एक चीज आपसे कहना चाहूंगा कि ग्रामीण सड़कों की जो समस्या, और यहाँ तो शहर की सड़कों की भी समस्या जो है, ये एक बड़ा मुद्दा है। स्वास्थ्य सुविधाओं को लेकर यहाँ के जो लोग हैं, जब रिसर्च करके हमने पूछा गया तो वो आपसे नाराज नजर आते हैं। इसके साथ ही साथ जो पूरे प्रदेश की समस्या है, आवारा पशु जो हैं जो सड़कों पर दिखते हैं, वो भी यहाँ की समस्या है। इन सब पर जवाब क्या है?
हमारे uttar pradesh के मुख्यमंत्री जी ने इतनी व्यवस्था जो की है, प्रत्येक कस्बा में गौशाला, प्रत्येक ग्राम पंचायत में गौशाला की व्यवस्था हो रही है। आवारा पशु सब गौशाला में योगी जी
सड़क पर नहीं दिखते आप कह रहे हैं।
नहीं दिखते हैं।
हम अगर आधे घंटे के कार्यक्रम रहेगा, देखते रहिएगा, आपको खुद दिखाएंगे हम।
अब
हम ले चलते हैं आपको अभी देखवा।
जो समाजवादी वाले लोग हैं वो पशुओं को, गायों को मतलब कटवाते थे और वो आवारा दूध पी करके छोड़ देते थे, दूसरे के खेतों में नुकसान कराते थे।
समाजवादी लोग ऐसा करते हैं, आपने सब व्यवस्थाएं कराई।
लेकिन आज uttar pradesh के मुख्यमंत्री जी ने जो व्यवस्था की है वो uttar pradesh में पहले नंबर पर है और आने वाले समय में इनको मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा।
ये भी दिया जाएगा कि इनको ये मालूम पड़ जाएगा हम कितने पानी में हैं।
ठीक है, आपने कहा जो आपने जो आरोप लगाया, ठीक है, आरोप का जवाब दीजिएगा बस। हाँ,
देखिए, मैं आपके माध्यम से एक बात करना, हमारे भाई को सरकार का ये घमंड बोल रहा है, जो जिस तरह से एक तो धमकी जैसी बात आ गई कि आने वाले अहंकार, हाँ ये अहंकार बोल रहा है, इनका अहंकार बोल रहा है कि ये आने वाले समय में और जवाब देंगे, देखेंगे।
अहंकार बोल रहा है। अभी आप थोड़ी देर पहले बोल रहे थे कि ये भी यही टोपी लगाते थे, तो अपनी टोपी आपके सर पहना दी अब इन्होंने।
तो देखिए, जवाब तो जनता देती है, और इन्हें भी पिछली बार ये नहीं मालूम होगा कि हम कितने गहरे पानी में कहाँ जाएंगे, और अभी भी इन्हें मालूम नहीं है, क्योंकि अभी तो इन्हें सत्ता का नशा है, और सत्ता के नशा में जो है जब इनकी नींद जगेगी तब इन्हें पता चल जाएगा। और रही बात विकास की, विकास समाजवादी पार्टी ने ही किया है, ये तो लेवल बदल के उनके शिलान्यास और वो करते घूम रहे हैं। दूसरी बात मैं पूछना चाहता हूँ अपने भाई से कि आपने कोरोना काल में मुसीबत तो पहना दिया सारे लोगों को, समझे, मुंह बंद करा दिया। कितने लोगों को आपके अस्पतालों में दवाइयाँ नहीं है, समझे, लोगों को अस्पतालों में बेड नहीं है। आप नए अस्पताल खोलने की बात करते हैं, अस्पतालों में बेड नहीं है, लोग भूखे मर रहे हैं। सारे संसाधन जो थे देश के आप उनको बेच रहे हैं। आपने बीमा बेच दिया, आपने रेलवे प्राइवेट सेक्टर में दे दिया, बीमा कंपनी प्राइवेट सेक्टर में दे दी, टेलीफोन प्राइवेट सेक्टर में दे दिया। अब क्या ये थाने रहे हैं, फोर्स रहे हैं, इनको भी दे दो डाड़ी।
ठीक है, आपने
सारे देश को चार उद्योगपतियों का गुलाम बनाने का अगर कोई सरकार काम कर रही है तो ये भारतीय जनता पार्टी काम कर रही है। अब सरकारी नौकरी नहीं होगी तो सरकारी नौकरी मिलेगी कहाँ से?
ठीक है, आप पर भी सवाल पर आऊंगा, लेकिन उससे पहले चूंकि आपने कोरोना का जिक्र किया तो कोरोना के जिक्र के साथ मेरे दिमाग में एक और जिक्र आ गया। वो जिक्र ये था कि आपने वैक्सीन लगवा ली है।
जी लगवा ली।
ठीक है, कौन सी वैक्सीन लगवाई आपने? बीजेपी की वैक्सीन लगवाई कि सरकार की वैक्सीन लगवाई?
नहीं, बात सब वैक्सीन सरकार की है, वैक्सीन बीजेपी के कहाँ से आ गई?
नहीं, पहले अखिलेश यादव जी ने कहा था कि बीजेपी की वैक्सीन नहीं लगवाना, जब 2022 में हमारी सरकार आएगी तब लगवाएंगे।
बीजेपी से क्या मतलब वैक्सीन से? हाँ तो
बाद में वो पलट गए, उन्होंने कहा कि नहीं सरकार की वैक्सीन है लगवा लो। तो आप मुझे ये समझाने की कोशिश करिए कि आपने बीजेपी की वैक्सीन लगवाई थी कि सरकार की वैक्सीन?
नहीं, बीजेपी की वैक्सीन क्यों लगवाएंगे, सरकार की वैक्सीन।
तो आपने अखिलेश यादव जी को लेटर लिखकर ट्विटर के माध्यम से बताया कि आप गलत बोल रहे हैं, ये बीजेपी की नहीं है, वो बीजेपी की वैक्सीन।
नहीं, वो गलत बोल ही नहीं रहे थे। जब उन्हें लग गया कि ये बीजेपी की नहीं है तो उनने भी लगवा ली।
क्या उन्हें लग गया तब उन्होंने कहा कि सरकार की है। अब मुझे हल्का सा ये समझाने की कोशिश करिएगा, एक बड़ा मासूम सा सवाल है आपके लिए कि पहले आपने कहा कि अखिलेश यादव जी को नहीं लगा, उन्होंने कहा बीजेपी की वैक्सीन है, फिर बाद में उनको लग गया तो उन्होंने कहा ये सरकार की वैक्सीन है। ये जो जांच हुई ये कहाँ हुई? समाजवादी पार्टी के कार्यालयों में हुई? और कौन साइंटिस्टों ने की, पार्टी मंडल अध्यक्षों ने की, किसने जांच करी, कैसे आपको पता लगा?
वो तो वैज्ञानिकों ने जांच की,
कौन से वैज्ञानिक ने दुनिया के ये बताया कि ये बीजेपी की नहीं है, ये सरकार की है?
मेडिकल साइंटिस्ट थे, उन्होंने जब ये सिद्ध कर दिया कि ये भारतीय जनता पार्टी की नहीं है तो फिर हम लोगों ने भी मान लिया, हमारे नेता ने भी मान लिया।
आप कह रहे हैं कि साइंटिस्टों ने बाद में बताया कि ये बीजेपी की नहीं है, सरकार की। पहले साइंटिस्टों ने कहा कि ये बीजेपी की वैक्सीन है। ठीक है, क्या कह रहे हैं सर?
देखिए, वैक्सीन की बात ये थी, उन्होंने ये कहा था कि हम भी लगवाएंगे, लेकिन पहले गरीब जनता को लग जाए।
अखिलेश को डर था कि गरीबों को नहीं मिल पाएगी ये वैक्सीन, आम लोगों को नहीं मिल पाएगी, बड़े बड़े लोग लगवा लेंगे इसको। तो उन्होंने कहा पहले आम जनता के लगवाइए आप।
उन्होंने बयान दिया और कुछ दिनों के बाद एक तस्वीर आई जहां पर मुलायम सिंह यादव जी ने वैक्सीन लगवा ली। आम जनता से तो कहा था कि भैया लगवाना मत, 2022 में सरकार आएगी तब लगवाना।
ये नहीं कहा कि नहीं लगवाना, उन्होंने कहा कि आम जनता के जब लग जाएगी उसके बाद हम भी लगवा लेंगे।
इसके अलावा और भी कोई कुछ कहना चाहता हो तो। हाँ,
ये जितने भी हमारे भाई बंधु और कार्यकर्ता लोग और पार्टी के पदाधिकारी लोग बैठे हुए हैं और आप मीडिया कर्मी भी यहाँ पर मौजूद हैं, मैं आपके माध्यम से वर्तमान सरकार से सिर्फ ये कहना चाहूँगा और आपसे भी ये कहना चाहूँगा कि इस समय रोज़गार पर बात क्यों नहीं चर्चा हो रही है, निजीकरण पर चर्चा क्यों नहीं हो रही है। ये जो सारी चीज़ें आज जनता त्राही त्राही कर रही है, परेशान है, हर तरीके से परेशान है ये जनता, आखिर इस रोजगार के लिए बात क्यों नहीं की जा रही है, रोजी रोटी देने की बात क्यों नहीं जा रही?
बेरोजगारी बड़ा मुद्दा है, इस पर बात क्यों नहीं हो रही? महंगाई बड़ा मुद्दा है, इस पर बात क्यों नहीं हो रही? उन सब मुद्दों पर आएंगे, लेकिन उससे पहले एक मुद्दा है, वो ये है कि इसी कासगंज एरिया है, कासगंज इलाका है, यहाँ पर हमें एक थ्योरी सुनाई दी है। वो थ्योरी ये है कि 2.5 फीट की टोटी पर एक 5.5 फीट का जो युवा है उसको वो लटक के उसकी डेथ हो गई। ये थ्योरी हमको समझाई गई। ये थ्योरी हमारे तो पल्ले पड़ी नहीं, लेकिन आपके पल्ले अगर पड़ी हो तो इसको थोड़ा सा निकल के हमें बताइएगा, प्रकाश डालिएगा। इसके साथ ही साथ एक और सवाल ये है कि आपकी जो ठोको नीति है, जो आप कहते हैं कि ठोक देंगे, ये जो ठोको नीति है, धीरे धीरे आपको नहीं लगता कि इसमें निर्दोष लोग ज्यादा ठोके जाने लगे हैं? आपको नहीं लगता कि मनीष हत्याकांड हो, इसके साथ कहीं की भी गोरखपुर की बात हो, अब कासगंज की बात हो, आप ठोकते ठोकते आम लोगों को ठोकने लगे हैं?
देखिए, जो गलत काम करेगा, चाहे पत्रकार सही, चाहे आम आदमी सही, चाहे कोई भी सही, चाहे पार्टी का कार्यकर्ता सही, अगर गलत करेगा उसको सज़ा मिलेगी।
ठीक है, आपने कहा जो गलत करेगा उसको सजा मिलेगी। सजा कौन देगा? न्याय कानून प्रक्रिया है वो सजा देगी, या फिर बीजेपी की सरकार जो है वो सीधे कहेगी ठोक दो?
नहीं, जो हमारी कानून की जो प्रक्रिया है, सरकार की व्यवस्था है, जांच
तो फिर कस्टोडियल डेथ्स क्यों बढ़ रही हैं? आप होटलों में जाके लोगों को निकाल के बाहर क्यों मार रहे हैं? घरों में घुसकर जो मारा जा रहा है लोगों को, ये सब क्यों हो रहा है?
ऐसा है, जो उत्पात करेंगे तो वो तो उनका एनकाउंटर होगा।
ठीक है, जो उत्पात करेंगे उन्हें आप मार देंगे, तो फिर ये कानून की प्रक्रिया क्यों है? कानून की किताबों को डब्बे में बंद कर कर बीजेपी पार्टी कार्यालयों में ताला जड़ देना चाहिए, ये तो होना चाहिए। आप कह रहे हैं कि जो उत्पात करेगा उसे ठोक देंगे, उसका एनकाउंटर कर देंगे, ये कैसी भाई? मैं मेरे ऊपर अगर कोई आरोप लगाता है, आपके पार्टी के सदस्य बैठे हैं, इन पर कोई भी आरोप लगता है, तो आप आरोप को कैसे पता करेंगे कि ये दोषी है? आप ठोक कैसे देंगे? एनकाउंटर सीधे कैसे कर रहे हैं आप?
अगर विपरीत जाएंगे, अगर संविधान तो संविधान है,
ये कानून है ना, आप कैसे उत्पात कर रहे हैं? आप कहेंगे उत्पात करेगा तो हम एनकाउंटर कर देंगे, ये तो अहंकार है, ये तो फिर डिक्टेटरशिप वाली बात हो गई।
जो गुंडागर्दी कर रहे हैं, ये जो गुंडागर्दी कर रहे हैं तो उनको तो सजा मिलेगी।
तो गुंडागर्दी कर रहे हैं उनको जेल की सजा, आईपीसी की धाराएं हैं, सीआरपीसी के तहत काम होता है, आप कैसे एनकाउंटर कर देंगे?
चाहे नहीं, एनकाउंटर नहीं हुआ है, जो दोषी है उसे सजा मिलेगी।
नहीं, आपने कहा इनकाउंटर कर देंगे थोड़ी देर पहले ही, अभी क्लिप दोबारा से रिवाइंड करके चला के सुना दूंगा।
नहीं, ऐसा नहीं है। सुनिए, इनकाउंटर नहीं होगा। इनकाउंटर क्यों होगा? अगर दोषी है तो उसे सजा मिलेगी, कानून सजा देगी।
अभी आपने कुछ देर पहले ही कहा था, आप बड़ी तेजी से यू टर्न मार गए। ठीक है, हाँ,
देखिए, कानून व्यवस्था संविधान से इनका कोई वास्ता नहीं है। संविधान तो ये खत्म ही करना चाहते हैं बिल्कुल। इनकी जो ठोको नीति है, और ये जो गुंडे थोड़ी देर पहले कह रहे थे कि पहले थाने यादव चला रहे थे, समझे, तो उस समय कितने इनकाउंटर हो रहे थे। तो इन्होंने जो बाबा की ठोको नीति है, अब इस समय ठोको नीति में वो कौन से पुलिस वाले हैं, वो किसके रिश्तेदार हैं जो ये ठोको चल रहा है?
आपकी सरकार थी तब कहा जाता कि माफियाओं का राज हुआ करता था।
हाँ, तो अब वो माफियाओं की सूची बाबा क्यों नहीं दे रहे भाई?
जेल में है, कह रहे हैं जेल में डाल दिया है आजम खान साहब को, जेल में डाल दिया।
कौन से कौन कौन से आजम खान साहब को जेल में डाल दिया भाई? जेल में पिछड़े वर्ग,
प्रजापति साहब को सजा मिल गई, सजा पड़ गई प्रजापति जी को। हाँ,
खास वर्ग के लोग, समझे। जेल में अगर कोई जाएगा तो पिछड़े समाज का हो सकता है, अल्पसंख्यक हो सकता है, लेकिन वो माफिया जिनकी असली सूची जो है शायद आप लोगों की भी जानकारी में होगी, उनको बाबा क्यों नहीं सूची जारी कर रहे?
अच्छा
वो आज बाहर कैसे घूम रहे हैं, उनसे कोई क्यों नहीं छेड़ रहा?
ठीक, आपकी सरकार के जो, आपकी सरकार में जो माफिया थे आज वो अगर जेल में है तो आप उससे प्रसन्न है।
वो किसके रिश्तेदार? नहीं, अगर वो हमारे रिश्तेदार थे और वो हमसे मिले हुए तो आज जो बाहर घूम रहे हैं वो किसके रिश्तेदार हैं? वो इसका जवाब कौन देगा? ये तो बाबा नहीं, क्यों पलट देंगे?
ठीक है, आप सरकार में आइएगा तो पलट दीजिएगा, तब उनको अंदर करवा दीजिएगा।
हम तो संविधान और कानून को मानने वाले लोग हैं और हमने हमेशा माना है, समझे। और जहाँ तक जाति और बरादरी का आरोप लगाते हैं, ये घिनौना आरोप लगाते हैं, ये तुच्छ बुद्धि की बात है। मुझे ये बताइए कि संसद पर जब हमला हुआ तो पहला वो कौन सा दीवान था, किस जाति का था जिसने हमला विफल किया और वो शहीद हुआ? कारगिल पर सबसे पहले कारगिल की चोटी पर पहुंचने वाला वो किस बिरादरी का आदमी था, किस बिरादरी का था?
किस बिरादरी का था? किस बिरादरी का था? किस बिरादरी का?
नहीं, आप प्रेस से सबको मालूम है।
नहीं नहीं, मैं आपसे पूछ रहा हूँ।
मैं जो अभी थोड़ी देर पहले वो उसी बिरादरी का जिसका पहले थाना चलाया वो यादव बिरादरी का।
नहीं, आप बताइए किस बिरादरी का था? आप किस बिरादरी, किस बिरादरी का, किस बिरादरी का? यादव बिरादरी। मैंने तो पूछा ही नहीं। आप खामा खाम में तारीफों के पुल गढ़ दिए, तारीफों के पुल गढ़ दिए, और फिर कहा किस बिरादरी का? कह रहे यादव बिरादरी का।
नहीं, जिस कौम पे आरोप लगाया जाता है,
कोई आरोप नहीं। किसने आरोप लगाया? कोई आरोप नहीं लगा। आप खामा खाम में एक खास बिरादरी का आप गुणगान करते रहे, करते रहे, फिर आपने बताया कि वो उस बिरादरी का था। हर बिरादरी, हर समाज के लोगों ने इस देश के उत्थान के लिए काम किया है, इस देश को बढ़ाने के लिए काम किया है। आप एक बिरादरी पर क्यों अपना पूरा दारोमदार डालना चाहते हैं?
लेकिन
एक बिरादरी को क्यों अपीस करना चाहते हैं?
बिरादरी का आरोप लगाने वाला कौन था? बिरादरी को थाने चला रहे हैं आज भी वो लोग हैं।
ठीक है, अगर आप एक बिरादरी की प्रशंसा के पुल बांधेंगे तो आप पर आरोप लगेंगे, लगातार आरोप लगेंगे। ठीक, कुछ कहना चाहते हैं? नाम बताइएगा पहले।
किशोर गुप्ता अमापुर से हैं साहब। हम ये जानना चाहते हैं कि महंगाई कब खत्म होएगी?
महंगाई कब खत्म होगी? महंगाई डायन खाए जाता है, हर सरकार में आए जाता है। ये बताइए, आपकी सरकार में भी थी, आपकी सरकार में तो बढ़कर पुल तोड़ चुकी है, रिकॉर्ड तोड़ है।
ऐसा है मान्यवर, एक सेकंड।
हाँ हाँ,
जब कांग्रेस की गवर्नमेंट थी, हमारी गवर्नमेंट तो सेंटर में थी नहीं, अगर 1 रुपया बढ़ता था, ये एक अठन्नी बढ़ती थी डीजल पेट्रोल पे, तो यही बीजेपी के साथ ही सड़क पे बैठ जाते थे। और 65 रुपया डीजल था शायद, पेट्रोल था 65 और डीजल उससे भी कुछ कम था, तो 48 रुपया था, तो इन्हें 35 कर देना चाहिए था। इनके यहाँ 100 के आसपास कैसे पहुंच गया?
डीएपी का कट्टा 1200 रुपये में आ रहा है और उसमें भी 5 किलो वजन निकाल लिया।
ठीक है, इस पर सवाल लेंगे इन्होंने। लेकिन आपने कहा कि जब कांग्रेस की सरकार थी तब ये बीजेपी वाले सड़क पर प्रदर्शन करते थे, सिलेंडर लेकर प्रदर्शन करते थे, तो यही तो विपक्ष की भूमिका है, यही तो विपक्ष की भूमिका है, आप क्यों नहीं करते?
बिल्कुल करते हैं, क्यों नहीं करते हैं?
ठीक है, चलिए, विपक्ष की भूमिका करना चाहिए। अब आपसे एक सीधा सटीक सवाल रहेगा, इस सटीक सवाल का आप सीधा जवाब दीजिएगा। देखिए, आप कह रहे हैं कि हमने सड़कें बनवाई, चलिए मान लिया। सड़कों पर चलाने के लिए वाहन चाहिए होता है, वाहन में डलवाने के लिए पेट्रोल डीजल चाहिए होता है, उसके दाम कहाँ है आपको पता है। आप कहते हैं कि हमने सिलेंडर बांट दिए घर घर, सिलेंडर बांटने के बाद उसमें जब तक फ्यूल नहीं डलवाएंगे, ईंधन नहीं डलवाएंगे, तब तक वो कैसे चलेगा? ठीक है, ये भी आप जानते हैं। आप कह रहे हैं, आपने पहली लाइन में कहा था कि हमने शिक्षा को लेकर बड़ा सुधार किया, शिक्षित हो गया एक युवा, लेकिन उसके बाद वो बेरोजगार है, रोजगार नहीं मिल रहा। ये तीन मुद्दे जो हैं, इन तीन मुद्दों पर स्पष्ट साफ जवाब दीजिएगा।
देखिए, जब 17 में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी थी, उससे पहले एक परिवार के लोगों को, एक समाज के लोगों को नौकरी दी जाती थी और उस समय परिवार का मुखिया,
आप किसी को नहीं दी जाती।
उसको सूटकेस लेकर बैठता था और जो पैसा दे देता था उसे नौकरी मिल जाती थी। आज भारतीय जनता पार्टी सरकार में अगर जिसको नौकरी मिली है उसे एक भी पैसा रिश्वत में नहीं लगा है। 62,000 शिक्षकों की नौकरी भर्ती हुई है, एक भी पैसा नहीं लगा है। इतनी लेखपाल की नौकरी लगी है, कोई पैसा नहीं, रिश्वत नहीं लगी है। आज स्वास्थ्य विभाग में 3000 जगह का वो हुआ है। आज कोई भी पैसा सरकार ने कहीं कोई किसी को पैसा लगा हो तो बता सकता है।
ठीक है, सड़कों पर जो त्राई त्राई मची हुई है, सड़कों पर जो युवा बेरोजगारी का झंडा लेकर घूम रहा है, वो कौन है?
रोजगार तो सरकार दे रही है। जब 17 से जब 2014 से सरकार बनी है, माननीय प्रधानमंत्री ने ऐसा कोई वो नहीं बना है, वहाँ उसको लाइट नहीं मिली है।
मैनपुरी में भी प्रधानमंत्री जी ने लाइट दी, तो फिर आप क्यों आरोप लगा रहे हैं कि मैनपुरी में लाइट आ रही है, यहाँ नहीं आ रही?
हाँ दी है। समाजवादी की सरकार थी 14 से पहले, हाँ उस समय की बात कर रहा हूँ।
उस समय क्या बात करें? ठीक है, क्या सवाल है आपका? हाँ
देखिए, आज पूरे uttar pradesh में बिजली का रेट पता कर लीजिए क्या चार्ज है, और पूरी इंडिया में देख लीजिए आप, एक बिजली घर तो बना नहीं पाई ये, और बिजली के दरें आपने देख ली कितनी दूनी कर दी इन्होंने।
ठीक है, एक बिजली घर तो बना नहीं पाए और बिजली की दरें ज्यादा कर दी, मतलब बिजली भी मुद्दा है। इस मुद्दे को लेकर
बिजली की दर कर दी है इन्होंने। अब तक 37 लाख मुकदमे लोगों पे दर्ज कर दिए हैं, जिन्होंने बेचारे गरीब लोग हैं जिन्होंने कोरोना माहौल में बिल जमा नहीं कर पाया तो उन पर मुकदमे डाल दिए। और इनका उपलब्ध है, इन्होंने रिकवरी तहसील द्वारा इन्होंने रिकवरी डाल दी है, उसमें मैं भी हूँ, जिसमें मेरे पे भी मुकदमा बिल भर रहा हूँ, उनके बाद भी
आप पे बिजली बिल ना भरने का मुकदमा है, इसीलिए आपने आम आदमी पार्टी ज्वाइन कर ली।
मुकदमा है मेरे पे। मैं देखा, मैं आम आदमी पार्टी में अन्ना आंदोलन से शामिल हूँ और पिछली बार मैं जिला पंचायत सदस्य का चुनाव लड़ा हूँ। मैं ये नहीं कि आज ही मतलब मेरे पास
आप पुराने आम आदमी पार्टी से जुड़े हुए सदस्य हैं, और आप ही पर बिजली का मुकदमा कर दिया।
पहले से हूँ, मेरे पे मुकदमा है, आपको दिखा सकता हूँ अभी।
चलिए ठीक है, तो आपकी जब सरकार आएगी तो आप मुकदमा वापस करवा लीजिएगा, ठीक है। हाँ जी, क्या कहना चाह रहे हैं? नहीं, कौन क्या कहना चाहता है?
ये कह रहे हैं कि साहब बिजली इन्होंने दी, जो इन्होंने कहा थी सन 2021 में जो अखिलेश यादव जो दिवाली के दिन जो ये घोषणा कर गए थे कि दिवाली के बाद जो आपको 24 घंटे बत्ती मिलेगी शोले में, लेकिन जब उनकी सरकार ही नहीं आई वो आन के इन्होंने प्रस्ताव पास कर दिया। ये कहते हैं सिलेंडर फ्री बांटे, सिलेंडर फ्री बांटने के बाद में इसका सब्सिडी कहाँ गई इसकी, जो आज 1000 रुपये का गरीब आदमी सिलेंडर खरीद रहा है। जो ये कहते हैं कि जो रेलवे का काम
ठीक है, तो आप कह रहे हैं कि जो महंगाई को लेकर आप वो सवाल कर रहे हैं, महंगाई को लेकर सवाल करना चाहते हैं, ठीक है। नहीं हो गया, हो गया, 10 सेकंड का। हाँ बताइए।
ये जो कहते हैं कि रेलवे एटे की इनकी
नहीं नहीं, भाषण का समय नहीं है, 10 सेकंड 20 सेकंड में कंप्लीट।
6 साल हो गई जो एटा रेलवे लाइन आज तक ये मंजूर नहीं करा पाए। राज्यसभा में विधानसभा में दोनों सरकारें इनकी जो कोई भी है रेलवे एटा की कहीं भी पास नहीं करा पाए। जो
ठीक है, आप योजनाओं का नाम तो लेते रहे, लेकिन वो कह रहे हैं कि पास नहीं करा पाए और सब्सिडी को लेकर भी उनका सवाल है। हाँ,
मैं सत्यप्रकाश गुप्ता सामाजिक समीक्षक हूं और मेरा इन तीनों पार्टियों से कुछ सवाल रहेंगे। सर्वप्रथम तो मैं अभी छठ पूजा हुई है, उसके लिए मैं महोदय आम आदमी पार्टी जो सत्तारूढ़ है इस समय दिल्ली में, उनसे ये सवाल करूंगा कि इनकी दिल्ली में यमुना की स्थिति पूरी आप लोगों के माध्यम से देखने को मिली थी, किस तरीके से इन्होंने झगेरू कंडीशन पूरी दिल्ली की बना रखी है। दूसरी चीज, इस चीज के लिए इनसे जवाब मांगा जाए।
आपको थोड़ा सा रोक कर एक बात कहता हूँ, थोड़ा सा रोक कर एक बात कहता हूँ।
इसके बाद मेरा
आपने जो कहा कि दिल्ली में यमुना में जो तस्वीरें थी वो सबने देखी, पूरे देश ने देखी। मैं बता देता हूँ उनका जवाब क्या आएगा, आपको पहले से बता देता हूँ। ये कहेंगे वो हमारे अंडर नहीं आता है, वो एमसीडी के अंडर आता है, वो लोग जाने। आप सुरक्षा को लेकर सवाल करिए, कहेंगे हमारे अंडर नहीं आता, केंद्र के अंडर आता है, उनके अंडर कुछ नहीं आता है। ठीक है, हाँ हाँ
कितनी साफ है अभी वो मुझे बताएं। uttar pradesh में जो कितना सफाई हुई है, कितना पैसा खा गई ये लोग भाजपा ही, वो कहाँ है इनका पैसा?
नदियों की सफाई के नाम पे कितना पैसा निकला है?
अभी तक सफाई हुई है कि नदियों की या गंगा की?
ठीक है, चलिए ठीक है। उन्होंने काउंटर कर दिया, वो कह रहे हैं कि यूपी और हरियाणा को देखो पहले। हाँ ठीक है, आप सपा से
अच्छा, दूसरा मेरा समाजवादी पार्टी के मान्यवर से सवाल ये है कि आपके समय में सुरक्षा का भाव क्या था, लोगों के मध्य सुरक्षा का भाव क्या था। बात मैं अगर यहाँ कासगंज जिले से जुड़ी हुई दो करूं, एक चंदन गुप्ता था जिसकी हत्या हुई थी 26 जनवरी वाले दिन एक स्वर्णिम अक्षरों में कहूं या कुंद अक्षरों में कहूं, इस तरीके की इबारत लिखी गई कि उसकी हत्या की गई तिरंगा यात्रा के दौरान। दूसरा मामला अभी हाल में ही अल्ताफ का जुड़ा है, जिनके साथ एक कहीं ना कहीं गलत हुआ है, मैं ये समझता हूं, क्योंकि अगर वो दोषी होता तो वो संभवतः सुसाइड नहीं करता। मगर अब ये जो राजनीतिक लोग हैं उस पर रोटी सेकना चाह रहे हैं। कड़वी सी बात है, जितना मैं कानून का जानकार हूं, ठीक है, और बतौर एक सामाजिक समीक्षक इस पूरे मामले में और मैं अगर बात रखूं तो सही बात तो ये है, मेरा बीजेपी से भी सवाल होगा, अभी मेरा समाजवादी पार्टी से सवाल है कि अगर आपको आना था, जितने भी लोग, जितने भी मान्यवर जो अपने आप को फलानी पार्टी, फलानी पार्टी के राष्ट्रीय नेता, फलानी पार्टी के राष्ट्रीय नेता आ रहे हैं, अभी रावण जी भी आए, तो मेरा उनसे भी एक सवाल है, हालांकि उनका कोई प्रतिनिधि यहाँ मौजूद नहीं है जो मेरी बात का जवाब दे, क्या आप वहां से यहाँ तक आ गए?
बीजेपी से सवाल नहीं है, बीजेपी से सवाल नहीं
जब चंदन गुप्ता मरा था तब आप कहाँ थे आप? क्योंकि आज अल्ताफ मरा है, आज अल्ताफ मरा है, सांप लौट रहे हैं। वो सत्यता की बात यह है कि वो एक सुसाइड है। सत्यता की बात यह है कि वो सुसाइड है। एक फॉरेंसिक एक्सपर्ट की कंडीशन भी मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ।
फॉरेंसिक एक्सपर्ट भी हैं।
मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ, मैं उसका किताबी कीड़ा हूँ। मैं उस चीज नहीं,
नहीं नहीं, बोलने दीजिए, बोलने दीजिए, बोलने दीजिए, एक एक करके। हाँ हाँ
उसके किताबी ज्ञान रखता हूँ मैं। एसपी कासगंज ने जो एक फुटेज जारी किया था कि सुसाइड की कंडीशन फांसी के मामले में है,
ठीक है, आप जब, ठीक है, अब मैं समझ गया, आप जब फॉरेंसिक एक्सपर्ट हैं तो फॉरेंसिक अपनी जो सोच समझ है उसे ये बताइए कि लखीमपुर खीरी में जो जीप चली और जिससे लोगों की मौत हुई, इसको लेकर आपका क्या कहना है?
जीप तो चढ़ी है, बड़ी सीधी सी बात है। मेरे हिसाब से मैं एक समीक्षक की हैसियत में बैठा हूं, तत्काल उस मंत्री को बर्खास्त कर देना चाहिए, तत्काल उस मंत्री को बर्खास्त कर देना चाहिए जिसके लड़के ने किसी भी एंगल पे कोई भी सुनियोजित साजिश रचते हुए किसानों के ऊपर इस तरीके की एक बीभत्स घटना अंजाम दिला दी और जिसे गिरफ्तार करके जेल भी भेजा गया।
फॉरेंसिक एक्सपर्ट, फॉरेंसिक, हाँ ठीक है। अब सवाल बता देता हूं उनका। सवाल उनका ये था कि जब चंदन गुप्ता की जब हत्या हुई थी तब आपने वो तेजी, वो फुर्ती नहीं दिखाई, लेकिन आज जो आप फुर्ती दिखा रहे हैं, तेजी दिखा रहे हैं, वो दरअसल नामों के वजह से है।
देखिए, हम विपक्ष में हैं और विपक्ष का काम होता है सरकार को आईना दिखाना और सरकार को जगाना। अगर सरकार सो रही है, गूंगी बहरी हो गई है, तो उसको जगाना। लेकिन जो है ये अभी हमारे भाई ने कहा कि वहाँ एक चंदन गुप्ता की हत्या हुई तो समाजवादी पार्टी के लोगों को दिखाई नहीं दी। इनका ये कहना गलत है। समाजवादी पार्टी के लोगों को, और वो हत्या जो है रंजिश में हुई, लेकिन अभी विकास गुप्ता की कानपुर में जब हत्या हुई है, सबसे पहले 20 लाख रुपया जाकर के माननीय अखिलेश जी ने दिए। आपकी भारतीय जनता पार्टी के लोग बाद में पहुंचे, माननीय मुख्यमंत्री जी बाद में पहुंचे, समाजवादी पार्टी और हमारा नेता सबसे पहले वहां पहुंचे, समझे। और जहां तक ये हत्या दूसरे टाइप की है, वो डिफरेंट हत्या थी, वो रंजिश में हुई, लेकिन ये सरेआम जहाँ पुलिस मार दे, होटल से निकाल के एक व्यापारी को मार दे उगाई के वजह चक्कर में, सुनिए। और यहाँ एक आरोपी भी जो सिद्ध दोष आरोपी भी नहीं है, उसको केवल उस पर इतना आरोप था लड़के पर कि कोई लड़का जो लड़की को ले गया है वो उसका मित्र था और इसने सहयोग किया होगा, और इस शक की बुनियाद पर उसको लाया गया और ला करके वो मारा गया और उसके बाद में कहानी कर दी कि इसने सुसाइड कर लिया, ये कर लिया। इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? इसका जवाब कौन देगा? ये समाजवादी पार्टी जवाब देगी या सरकार जवाब देगी?
ठीक है, आपका मिल गया मुझको। ठीक है, इसके अलावा इनका एक और सवाल था जनता से, आपके लेकर ये सवाल है कि आपकी वजह से, इनका कहना है कि आपके जो लोग थे, जो आपके प्रतिनिधि थे आपकी पार्टी के, वो ज्यादातर यहाँ पर रहे और इसी वजह से विकास जो है वो अवरुद्ध सा रहा।
ऐसा है, आज विकास हो रहा है। जब 2017 से सरकार भारतीय जनता पार्टी की आई है, उससे पहले भी एमएलए रहे हैं, सांसद भी रहे हैं।
चलिए उनकी मनोकामना पूरी कर दीजिए। वो कह रहे हैं कि विकास गिनवा दो हमको।
अच्छा, एक तो हमारा कासगंज अमापुर रोड अभी तुरंत बना हुआ है,
वो बन रहा है, अभी बन गया है।
नहीं बन गया। और हमारा ये सहावर अमापुर रोड बन चुका है, कंप्लीट हो गया है, ये चल रहा है अभी देखें। और सोरों से लेकर पटियाली गंडोड़वारा तक 2 लेन सड़क चालू है गई है, बन गया अभी।
ठीक है, सड़कों को लेकर आप विकास बता रहे हैं कि सड़कों को लेकर हमने बहुत हाई फाई विकास किया है।
और अब और जब रेल हमारे एटा से कासगंज के लिए रेल लाइन की स्वीकृति हो चुकी है विकास में।
ठीक है, सड़कों की बात कर रहे हैं और पटरियों की भी बात कर रहे हैं।
जी, मैं कासगंज रोड की बात कर रहा हूँ खासतौर से। विधानसभा अमापुर पड़ती है और सिड़पुरा तक विधानसभा अमापुर ही है। ये रोड 17 अगस्त 2015 में सपा सरकार में मंजूर था, 4 लेन कासगंज से लेकर के सिड़पुरा तक। आज आप चले जाएं अमापुर से कासगंज, तो अगर कहीं आपको किसी ने ओवरटेक किया तो शायद किसी न किसी वाहन की दुर्घटना वहाँ हो सकती।
ठीक है, आप कह रहे हैं कि हाल बड़े गुलाबी, आप कह रहे हैं बेहाल है। इधर आइएगा, आपसे बात करनी है, इधर आइएगा, इधर आइएगा। आप नाम बताइएगा अपना।
मेरा नाम विकास यादव
विकास जी, आप क्या काम करते हैं?
जी। अभी तो पढ़ाई कर रहा हूँ।
पढ़ाई कर रहे हैं, स्टूडेंट है, छात्र है। ये बताइए, शिक्षा को लेकर आपको क्या लगता है कि यहाँ पर किस पार्टी ने काम किया है? क्योंकि सरकारें तो आती जाती रही हैं, किस पार्टी को लेकर आप समझते हैं कि वो शिक्षा को लेकर कुछ काम कर पाई?
शिक्षा को लेके अभी तो बीजेपी ने तो कुछ किया ही नहीं है, रोड को लगा के कुछ भी काम ही नहीं किया है बीजेपी ने तो आज तक। हमारे यहाँ ये यहाँ से पूरा अमापुर से लेके सुड़पुरा तक रोड की ये कंडीशन है। आप पूरा रोड देख लीजिए, इतने एक एक फीट के गड्ढे हो रहे हैं। अब इलेक्शन टाइम आ रहा है तो उन्हें ये लग रहा है इलेक्शन आ रहा है तो उस पर क्या वो टिकियाँ लगवा रखी हैं, पंचर से लगवा रखे हैं उन लोगों ने, इस वजह से कि जनता बेवकूफ़ तो है नहीं आज के टाइम में कि मैं अब ये रोड ऐसा करा देते हैं तो जनता पब्लिक मुझे सपोर्ट करेगी, वोट दे देगी।
ठीक है, और सरकारी जो स्कूल है उनका क्या हाल है, सरकारी विद्यालयों का क्या हाल है अब?
सरकारी विद्यालय जो हैं अभी तो लॉकडाउन भर पूरे कोरोना भर उन्होंने बंद ही रखे हैं। शिक्षा की तो पूरी ऐसी तैसी कर रखी है, शिक्षा माने तो अभी कुछ है ही नहीं,
नहीं, वो अलग चीज़ है, इंफ्रास्ट्रक्चर की बात कर रहा हूँ, इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है?
तो जीरो ही है अभी।
आप क्यों बता रहे हैं, पीछे से क्यों जवाब दे रहे हैं? ठीक है, ठहरिए ठहरिए, थोड़ा सा ठहरिए। देखिए, इसको लेकर मैंने इनसे ये सवाल इसलिए किया कि शिक्षा की जब बात करते हैं तो देखिए, समाजवादी पार्टी भी यहाँ रह चुकी है सरकार में, बीजेपी भी रह चुकी है, बसपा भी रह चुकी है, कांग्रेस भी रह चुकी है, लेकिन आम आदमी पार्टी जो है शिक्षा का एक मॉडल लेकर आपके सामने आ रही है, तो इससे आप कितना प्रभावित है?
जी, इससे तो प्रभावित होंगे क्योंकि आम जो पार्टी है बढ़िया काम कर रही है और उसका शिक्षा को लेके थोड़ा ज़्यादा ही।
ठीक है, मैं दो चीज़ें कहना चाहूँगा कि प्रियंका गांधी जो है उनको लेकर एक बात कहता हूँ कि वो पार्टी की सबसे ज़्यादा भीड़ जुटाने वाली नेता है और अगर वो uttar pradesh में 5, 7, 8, 10 साल काम करती तो शायद कैडर को मजबूती दिला सकती थी। इसके अलावा दूसरी चीज़ मैं एक और आपके बारे में कहना चाहता हूँ, आपकी प्रशंसा के स्वरूप में, कि युवा जो है, जो शिक्षा चाहता है, वो आपसे कहीं ना कहीं प्रभावित हो रहा है, वो आपके मॉडल को समझ रहा है, लेकिन इसके अलावा जो लोग हैं वो नहीं समझ पा रहे।
वो इसलिए नहीं समझ रहे हैं, उन्होंने जंगल राज में राजनीति की है और जो आज के जो शिक्षित लोग हैं वो समझ रहे हैं कि आम आदमी पार्टी ने शिक्षा का दौर बहुत अच्छा करा है। आज किसी भी सरकारी स्कूल से जो बीजेपी नेताओं के या कांग्रेस के नेताओं को जो बच्चे प्राइवेट स्कूल में पढ़ते थे वो 2.5 लाख बच्चों के एडमिशन सरकारी स्कूल में हुए। सरकारी स्कूल में क्यों हो गया? अच्छी शिक्षा मिल रही है तो अच्छी शिक्षा में जब फ्री में शिक्षा मिल सकती है तो सरकारी में प्राइवेट में पैसा क्यों देना है? वो यूपी में क्यों नहीं हो पा रहा?
ठीक है, आप कह रहे हैं कि वो काम यूपी में क्यों नहीं हो पाता। ये एक सवाल है जिसका जवाब होना चाहिए। इसका जवाब ये होना चाहिए कि आम आदमी पार्टी बाजू में बैठी है, इसलिए पूछ रहा हूं आपसे। और इसके सामने एक युवा था, उसने भी सवाल किया है। सरकारी जो विद्यालय हैं और जो प्राइवेट स्कूल्स हैं, ये लोग बैलेंस क्यों नहीं है? ये दोनों चीज़ें बैलेंस में क्यों नहीं है? जो बड़े लोग हैं, जिनके पास पैसा है, धन संबल है, जो लोग, वो तो प्राइवेट स्कूल में अपने बच्चों को भेज देते हैं, लेकिन जो गरीब वर्ग है वो सरकारी विद्यालयों में तो भेजता है, लेकिन वहाँ पर ना तो अध्यापक मौजूद है, इंफ्रास्ट्रक्चर की हालत तो इतनी खस्ता हाल है कि उस पर कोई बात ना ही करे तो बेहतर। तो ये क्या है?
नकल विहीन शिक्षा की जो प्रणाली बाबूजी कल्याण सिंह ने जो लागू की थी,
नकल विहीन, हाँ ठीक है।
और जब समाजवादी की सरकार थी तो उस समय नकल से लोग पास होते थे, पैसा देकर नौकरी लगती थी। आज ये स्थिति नहीं है पूरे प्रदेश में।
आपसे कोई भी सवाल होता है उसमें समाजवादी पार्टी क्यों हिस्सा होती है?
नहीं, समाजवादी पार्टी का तो हिस्सा है ही है,
है भी कहना समाजवादी पार्टी से इतने नहीं लग रहा है कब आएंगे।
बताइए।
समाजवादी पार्टी का हिस्सा है,
समाजवादी जब हमारे विपक्ष में रहा है, हाँ,
आपके विपक्ष में आ रहा है। नहीं नहीं, आपसे बहुत काफी सवाल हो गए, ठीक है आप बताइए।
जैसे हमारे भैया जी कह रहे हैं कि समाजवादी पार्टी में नकल होती थी, अभी तो पेपर भी नहीं हुए और वैसे ही बिना एग्जाम के ही पास कर दिया गया।
ठीक है, वो कह रहे हैं कि आप कह रहे थे कि नकल होती थी इनकी सरकार में, लेकिन आपकी सरकार में तो दरअसल परीक्षाएं नहीं होती।
परीक्षाएं वो किसी कार्य बेस में नहीं हुई है। जो कोरोना के जैसी महामारी थी
नहीं अरे, बहुत सारे परीक्षार्थी जो है 2017 में परीक्षा देकर बैठे हैं, अभी तक भर्ती नहीं हुई।
2000 जैसे, 2000 जैसे कोरोना जैसी महामारी हमारे भारत में, देश में थी, संकट में था। बहुत से देशों में तो
नहीं, जिन लोगों ने परीक्षा दे दी, 2017 में परीक्षा, 18 में परीक्षा, 19 में परीक्षा, कई ऐसे परीक्षार्थी हैं जो आज भी अपनी भर्ती को लेकर चिंतित है, अभी तक भर्ती नहीं हुई उनकी।
नहीं तो भर्ती है रही है जैसी जो व्यवस्था के हिसाब से सरकार।
चलिए ठीक है, आपकी सरकार की जो व्यवस्था है उसके हिसाब से भर्ती हो रही है। क्या कहना चाह रहे थे आप?
भैया मेरा कहने का मतलब ये है, पहले चला कोरोना, ठीक, लॉकडाउन लगे, ठीक, अभी हमारे पूरे अभी दीपावली से पहले वो फैला डेंगू, आज कोई उसकी व्यवस्था है पास सरकार के? अरे कोई अब लॉकडाउन लगाते हैं आप, अब चुनाव आपका मतलब कहाँ है सब कुछ।
नहीं चलिए, वो डेंगू अलग चीज है, डेंगू अलग मसला है, कोरोना अलग चीज है। नहीं, कोरोना डेंगू अलग अलग मसले हैं। थोड़ा रुकिए, थोड़ा रुकिए, हाँ नहीं थोड़ा रुकिए, आप बताइए।
मैं धीरज कुमार शिक्षा विभाग से जुड़ा हुआ हूँ।
अच्छा, धीरज कुमार शिक्षा विभाग से जुड़े हुए हैं आप। हाँ,
मान्यवर बीजेपी वाले से भाई साहब से कहना चाहता हूँ, जब पेपर आपकी दृष्टि से नहीं हुए फिर बोर्ड फीस आपने बच्चों से क्यों जमा कराई? जब पेपर बोर्ड फीस नहीं जमा, जब पेपर ही नहीं हुए तो बोर्ड फीस किस बात पर जमा की गई बच्चों की, पूछा जाए। और हम।
बहुत बहुत बढ़िया सवाल है, बहुत बढ़िया सवाल है ये कि वो कह रहे हैं कि बोर्ड फीस क्यों जमा कराई जब परीक्षा ही नहीं हुई उनकी, वो ये कह रहे हैं।
नहीं, बोर्ड फीस अगर आपातकाल के लिए तो कुछ भी हो सकता है।
आपातकाल के लिए कुछ भी हो सकता है लेकिन फीस लेना नहीं भूलते।
नहीं फीस तो देखो, जो विद्यालय खुले हैं परीक्षा वही है।
ठीक है, विद्यालय खुले हैं इसलिए फीस ली जा रही है, बाकी पढ़ाई लिखाई का तो बंटाधार है। हाँ,
ये अभी अभी ये आरोप लगा रहे थे कि समाजवादी पार्टी की सरकार में नकल से लोग पास हो जाते थे, पैसे दे के हो जाते थे। तो ये तो एक काल्पनिक और जो है बनावटी आरोप, लेकिन रियलिटी ये है कि फीस ले ली और परीक्षा ही नहीं करवाई, तो ये तो लिखा पढ़ी में भ्रष्टाचार हो गया।
आप रियलिटी बताइए, रियलिटी बताइए।
ये तो लिखा पढ़ी में भ्रष्टाचार हो गया। ये तो आप रिकॉर्ड है, और इससे बड़ा प्रूफ और क्या चाहिए। तो ये इस सरकार की करनी और कथनी में बहुत फर्क है। और ये लोग अभी एक मुद्दा शिक्षा का ही नहीं है, नौकरियों में आप ले लें, नौकरी तो इनके पास है ही नहीं, दे ही नहीं पा रहे, नौकरियां तो इन्हें खत्म कर दी।
ठीक है, अगर ये आपके साथ आएंगे तो चुनाव लेंगे नहीं साथ में?
ये तो फैसला हमारा हाईकमान करेगा, हम लोग उस स्तर के नेता नहीं है कि ये करें। ये अगर विचारधारा हमारी इनकी मिलेगी तो हम तो समान विचारधारा के लोगों को, छोटे छोटे दलों को, सबको जोड़ रहे हैं।
छोटे छोटे दलों, आप कोई छोटा दल मान रहे हैं? ये कह रहे छोटे छोटे दल, छोटे छोटे दल। इन्होंने बोला, आपकी बात कर रहे थे, आपकी बात करते करते बोले छोटे छोटे दल।
हमने लोगों को करके दिखाया है पूरे हिंदुस्तान के अंदर एक ऐसी सरकार है,
लेकिन जो बड़ी पार्टियां हैं यहाँ पर, बीजेपी हुई और समाजवादी पार्टी हुई और बसपा की बात करूं, वो आपको छोटा छोटा दल बता क्यों देते हैं?
वो इसलिए बता देती है ना कि हम लोग अपने जमीनी स्तर पर काम कर रहे हैं। अगर हम लोग भी गुंडाई करने लगे तो हमें भी ये सपा के बीजेपी के लोग बिल्कुल करते हैं।
अच्छा, ये गुंडा ही करते हैं ये लोग।
अगर गुंडा ही नहीं कर रहे होते तो आज ये लोग कैसे।
ठीक है, अरे गुंडे की बात कर रहे हैं भैया, काहे ताली बजा रहे हैं सपा वाले? रुकिए भैया, रुकिए, ठीक है, रुकिए रुकिए। हाँ, तो आप क्या बता रहे थे?
हमारी उत्तर जो सरकार है वो ज़मीनी स्तर पर काम कर रही है और जो करके दिखाया है। आज कोई भी मुद्दा अगर उठाएं तो आप देख सकते हैं, चाहे शिक्षा, अगर हमारे शिक्षा के मुद्दे हों, चाहे चिकित्सा के मुद्दे हों, चाहे बिजली के मुद्दे हों हमारे, और चाहे महिलाओं के मुद्दे हों, जो हमारे आज भी महिलाएं फ्री दिल्ली के अंदर सफ़र कर रही हैं। किसी भी गरीब महिला से पूछ के देखिए आप कि हाँ जी आपको सफ़र फ्री मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। अगर uttar pradesh में आप बताएं कि कौन सी महिलाओं को, हमेशा ये कहते थे कि हर त्यौहार पे महिलाओं के लिए फ्री बस चालू होंगी, मगर क्यों नहीं हुई हर त्यौहार?
चलिए ठीक है, वो तो रक्षाबंधन में होती है, फ्री बस की सुविधा मिल जाती है। खैर, आपका जो सवाल था उसको लेकर जवाब चाहूंगा आपका। ये कह रहे हैं कि आप लोग जो हैं ये दरअसल गुंडागर्दी टाइप, ये बड़े बड़े काम, ये सब करने वाली पार्टियां हैं, इसलिए आप बड़े दल हो गए, वो छोटे दल हैं क्योंकि वो जमीन पर काम करते हैं। बिल्कुल ठीक है।
गुंडागर्दी तो स्वयं लोग कर रहे हैं,
कौन लोग कर रहे हैं?
ये आम आदमी वाले हैं।
ये तो बेचारे अभी अभी आए हैं।
अभी अभी कहाँ है ये, दिल्ली से आए यहाँ पर, और ये कह रहे हैं छोटे छोटे दल इकट्ठे होकर के योगी जी को हराने के लिए आ रहे हैं। और जब 2017 में समाजवादी तमाम अन्य दलों ने इकट्ठा होकर के कुछ नहीं कर पाए, ये बहुजन समाज का भी गठबंधन था 2019 में, तो ये केवल 5 सीटों से अपने स्वयं की सीटें नहीं बचा पाए। तो अब ये बाकी बात करते हैं राजनीति की, 2017
तो आप ये कॉन्फिडेंस रखते हैं कि अगर पूरा विपक्ष भी एक साथ आ जाए तो भी आपको नहीं हरा पाएगा,
नहीं हरा पाएगा, योगी जी को नहीं हरा पाएंगे, मोदी जी को नहीं हरा पाएंगे
सब साथ आ जाए तो भी?
तो भी।
ठीक है, आप ये कह रहे हैं कि सब मिल जाओ तो भी ना हरा पाओ।
देखिए, ये तो इनके अहंकार और घमंड की बात है, समझे। योगी और मोदी जी तो कुछ नहीं है। अच्छे अच्छे तानाशाह विश्व में हुए और उनका क्या हश्र हुआ। इंदिरा जैसी शक्तिशाली महिला जिसने पाकिस्तान को बांट के, ये तो फर्जी गाली देते हैं, उसने बांट के दूसरा मुल्क बांग्लादेश बनवा दिया। और इतनी बड़ी पाकिस्तान की सेना ने सरेंडर 1 लाख के आसपास जो है वहाँ के जो अधिकारी और सैनिक सब सरेंडर कर गए। तो जब वो उसकी सत्ता नहीं, उन्हें भी सत्ता से बेदखल होना पड़ा। तो इनका तो ऐसा कोई वो नहीं है। अब हो सकता है कि इन्हें किसी ज्योतिषी ने बता दिया हो, ये ख्वाब देख रहे हो, तो अब ये जनता इनका ये ख्वाब भी जो है बहुत
ठीक है, ठीक है, पूरा कर रही है। ठीक है, एक और सवाल है आपसे, बिल्कुल आप पर आ रहा हूँ। एक सवाल और है आप पर कि जो विपक्ष है उसमें विपक्ष में भी आपस में लड़ाई दिखती है। मैं बताता हूँ कैसे। जो कांग्रेस है वो अलग मोर्चा संभाले हुए, आप अलग मोर्चा संभाले हुए, बसपा अलग है वो भी मोर्चा संभाले हुए। तो आप सब लोग अलग अलग अगर लड़ेंगे तो आपको नहीं लगता कि एक दूसरे की ही काटा पीटी कर देंगे?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। देखिए, वो तो सारी पार्टियां अलग अलग मैनिफेस्टो पर लड़ेंगी, लड़ती हैं, सबके अपने अपने विचार होते हैं। कुछ जहाँ जहाँ विचार मिलते हैं तो कुछ लोग हो भी जाते हैं। जैसे इनका एनडीए है, इनके यहाँ भी है, एनडीए में कई पार्टियां शामिल हैं, कई अब इनके यहाँ से बाहर भी हो रहे हैं, कई लोग हो गए हैं, कुछ होने वाले भी हैं।
मुद्दों को
तो ये कुछ नहीं है, वो तो ये इनकी सोच है कि हम अकेले भी सबसे अकेले कहाँ लड़ रहे हैं ये? भाई बिहार में ये किससे मिलकर लड़ रहे हैं?
नहीं, ये कहते हैं कि हम अगर एनडीए को हटा भी दो तो भी बीजेपी बहुमत में रहती है।
तो फिर ये पश्चिम बंगाल में क्यों नहीं आ गए? पश्चिम बंगाल में क्यों नहीं आए? पश्चिम बंगाल में भी इन्हें आ जाना चाहिए था। सारे संसाधन देश के, सारी ताकत पूरी भारतीय जनता पार्टी सारे देश की जो है जितनी ताकत है, योगी जी भी गए थे वहाँ, योगी जी भी वहाँ गए थे, हम तो थे ही नहीं वहाँ, हमारी तो उपस्थिति नहीं थी भाई, हमारी पार्टी तो वहाँ लड़ ही नहीं रही थी
ये कह रहे हैं कि हमारी स्थिति नहीं है वहां पर। इसके साथ ही अखिलेश यादव जी ने एक ट्वीट करके, ठीक है वो क्षेत्रीय दल है, आप राष्ट्रीय दल है, वो अलग मसला है, लेकिन एक सवाल है अखिलेश यादव जी,
भाई। हम राष्ट्रीय दल है ही नहीं, हम तो क्षेत्रीय दल हैं।
क्षेत्रीय सारे दल इकट्ठे होकर के
ठीक है, अखिलेश यादव जी ने एक ट्वीट करके एक आरोप लगाया आप पर। अखिलेश यादव जी ने ट्वीट किया है, उन्होंने कहा है कि जैसे जैसे चुनाव नजदीक आ रहा है बीजेपी के अंदर डर बढ़ता जा रहा है और ऐसे में जो दिल्ली में बैठे बड़े नेता हैं, जो पार्टी आलाकमान के जो बड़े नेता हैं, वो अब uttar pradesh में आना जाना उनका शुरू हो गया है, तो ये डर है।
जब चुनाव होगा तो हर पार्टी हर कार्यकर्ता क्षेत्र में जाएगा, पार्टी का काम करेगा, सरकार की योजनाओं को जन जन तक पहुंचाने का काम करेंगे। मुख्यमंत्री जी भी आज जो प्रत्येक जिला में
तो ये बताइए, आप देखिए, आप तो राष्ट्रीय पार्टी, मैं आपको थोड़ा क्लियर करता हूँ, आप राष्ट्रीय पार्टी है, प्रदेश में आपकी सरकार है, आपका कैडर तो पूरे देश में है, तो एक सेंटर भी है, लेकिन आप प्रदेश लेवल पर आपको क्यों जरूरत पड़ती है कि सेंटर के नेताओं को यहाँ पर रैली करने आना होता हो?
सेंटर जब हमारी जब सरकार है तो कर सकते हैं। प्रधानमंत्री जब देश के प्रधानमंत्री
प्रधानमंत्री जी को भी आना पड़ेगा रैली के लिए, खुद पर भरोसा नहीं आपको कि
क्यों नहीं करते हैं। वो हमारे आज योगी जी, हाँ।
ठीक है, तो कह रहे हैं हाँ
देखिए, इनका ये कहना है कि हमारे जो नेता इनके आ रहे हैं, अभी आपने देखा होगा एक लेटर लीक हो गया है वहाँ के कलेक्टर का कि अमित शाह जी की जो अभी रैली करवाई है आजमगढ़ में, उसमें पीडब्ल्यूडी से 40 लाख रुपया भीड़ लाने के लिए दिलवाया गया है। 40 लाख रुपया लोगों के भाड़े की भीड़ दिलवाने के लिए। और मैं, आप दूर बन जाइए, मैं यही ये प्रमाण कर दे रहा हूँ कि ये जा रहे हैं। कैसे जा रहे हैं? अभी जो है सारे देश से, ये प्रदेश से जा रहे हैं, प्रदेश से नहीं है। आपने देखा बीजेपी के लोग एक एक करके खिसक गए, हमारा भाई अकेले ही रह गया बैठ के, वो जा रहा है, वो खुद इनसे सहमत नहीं है। यहाँ जितने कार्यकर्ता बैठे थे, अब आपको लाल टोपी वाले दिखाई देंगे, अब वो देंगे, उनसे ये डरते हैं। लेकिन हमने कहा कि
चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, आप कार्यक्रम समापन की ओर बढ़ रहा है, उससे पहले जनता में से कोई बोलना चाहता तो वो बोलेगा, उसके बाद एक एक कमेंट आप सभी का लेंगे। ठीक है, आप बताइए।
मैं आम आदमी पार्टी से हूँ, ब्लॉक स्तर पर अध्यक्ष हूँ।
टोपी पहले ही परिचय दे चुकी, आप बताइए।
ये बीजेपी वाले भाई साहब से बात करना चाहता हूँ।
हाँ करिए।
मेरा ग्राम नंगला मुंडा गांव है।
हाँ
किसी बहन बेटी बारात आती है गांव से, गांव में बस तक, बस से दिल्ली से, तो भाई साहब इतनी हालत ख़राब है कि बस गांव तक नहीं पहुंचती, गांव 3 किलोमीटर दूर खड़ी रहती है, बारात पैदल जाती है।
ठीक है, सड़कों की हालत खराब है, ठीक है, आगे बताइए।
विधानसभा पे उन्होंने कोई काम नहीं किया, कोई भी सड़क उठा के देख ले मुद्दा।
ठीक है, कोई काम नहीं किया, सड़कों की हालत बहुत ज्यादा खराब है। हाँ
50 सेकंड केवल। देखिए, अब ये जब जैसे चुनाव आ रहा है ना यूपी में, तो भारतीय जनता पार्टी को अब यहाँ दिखाई देंगे आतंकवादी, समझे? जो भी आएगा उन्हें पाकिस्तान आ गया, चीन आ गई, अमेरिका आ गई, मतलब इसके अलावा इन पर विकास का मुद्दा कोई नहीं, रोजगार का मुद्दा कोई नहीं, नौकरी का कोई मुद्दा नहीं, ओबीसी के आरक्षण का कोई नहीं परवाह नहीं है। बस इसी बात पर आएंगे, हिंदू और मुसलमान, मंदिर मस्जिद, आतंकवादी, पाकिस्तान, चीन और अमेरिका। इतना ही कहना चाहता हूँ मैं।
ठीक है, चलिए आपकी बात कंप्लीट हो गई, आपकी बात मिल गई है। इसके अलावा और भी कोई कुछ कहना चाहता हो तो कह सकता है। ठीक है, बताइए। 10 सेकंड बोलिएगा।
अभी तक विकास को लेकर और विकास के मुद्दे को लेकर, महंगाई को लेकर इन लोगों ने कोई भी बात नहीं की और ना ही मीडिया इस बात को उठाती है। ज़मीनी स्तर की बात कर क्यों नहीं उठाती, जो आम आदमी महंगाई से त्राही त्राही कर रहा है और परेशान है।
चलिए ठीक है, आप कह रहे हैं कि आम आदमी जो है वो महंगाई से त्राही त्राही कर रहा है, सड़कों का हाल बहुत बुरा है, स्वास्थ्य सुविधाएं उस तरीके की नहीं है और बाकी शिक्षा को लेकर भी मूलचूल सुधारों की जरूरत है। ऐसे में जाते जाते आप तीनों लोगों से एक एक कमेंट रहेगा, एक एक वर्जन आप दीजिएगा कि आपको जनता क्यों चुने।
जनता का प्यार मिला है और
नहीं, वो तो मिल चुका, दोबारा प्यार के लिए क्या करेंगे?
जनता का काम करेंगे। समय पे उन्हें खाद बीज पानी की व्यवस्था है रही है, बिजली समय से मिल रही है।
और आप कह रहे हैं कि जो आपने काम किया है उसी को लेकर जनता आपको दोबारा चुनेगी और सत्ता पर
दोबारा चुनेगी नहीं, 300 350 सीटें जीतेंगे।
350 सीटें आप जीतेंगे। ठीक है, आप क्या कह रहे हैं, जनता पब्लिक के लिए क्या मैसेज है?
देखिए, सीटें कितनी जीतेंगे ये तो जनता ही तय करेगी, और हम तो जनता पर ही भरोसा करते हैं। ये तय हम कर सकते हैं, नहीं ये कर सकते हैं।
भरोसे का अंदाजा क्या कहता है?
ये भरोसे का अंदाजा तो आप लोगों को भी लग रहा होगा कि पूरब से लेके पश्चिम तक जो हवा किसकी बह रही है, तो ये जो अभी एक तूफान सा उठा है ना, ये सुनामी में बदलेगा। दूसरे हमारे जो काम है, हमारी स्पष्ट घोषणा है,
कह रहे हैं
2017 का भरोसा पूरा नहीं हुआ।
हाँ,
300 यूनिट तक हम बिजली फ्री देंगे, 300 यूनिट तक फ्री बिजली देंगे
वो तो ये देंगे, आप भी देंगे,
ना, हम भी देंगे। हाँ, और अब तक के जितने बिल जो गलत सलत लोगों पर लगा दिए हैं वो भी माफ़ करेंगे।
इनका बिल माफ हो जाएगा।
और नहीं, मैं अकेले की बात नहीं कर रहा, मैं सबकी बात कर रहा हूँ, आम आदमी की जो त्रस्त है, जिन पर उल्टे सीधे बिल लगा रखे हैं लोगों पे। दूसरे जो सड़कें हैं जिनकी हालत ख़राब है, हमने पहले भी बनवाई, फिर बनवाएंगे। जिन अस्पतालों में दवाई नहीं है, आज डेंगू के मरीज तड़प रहे हैं, बैठ रही हैं, ये सारे इंतजाम समाजवादी लोग।
आप कुल जमा बात, आप तबीयत में सुधार का काम करेंगे। ठीक है, आप क्या मुद्दा बैठे बैठे तुरंत चुरा ले गई है, ये कह रहे हैं हम देंगे 300 यूनिट बिजली मुफ्त।
पहले कहाँ गई थी सरकार, रही थी इनकी पहले uttar pradesh में 17 में, पहले सरकार नहीं थी जो फ्री दे सकती थी, पहले भी तो सरकार थी इन लोगों की।
नहीं बिल्कुल आप बात करो। हाँ
तो
नहीं, मैं ये कह रहा हूँ आपका मुद्दा तो इन्होंने रख लिया, ये कह रहे हैं मैं दूंगा 300 बिजली यूनिट मुफ्त।
करने के लिए तो बहुत फ्रस्ट्रो जो हमारे एक अरविंद केजरीवाल जी का बहुत सौ लोगों ने लिया है, अगर आज शिक्षा की बात करें तो बीजेपी भी इस मुद्दे को ले रही है कि जो दिल्ली के अंदर हो रहा है तो यूपी के अंदर भी होना चाहिए।
आपकी योजनाओं की नकल कर रही है बड़ी पार्टियां,
बिल्कुल कर रही हैं। इनके पास अगर मुद्दे होते तो नकल क्यों करती, क्योंकि उन्होंने जनता के बीच करा ही नहीं है। इसका तय तो जनता करेगी 2022 में।
तो नकल करने का काम कर रहे हैं, आपकी योजनाओं की नकल कर ले जा रही हैं ये सब पार्टियां। तो बिजली यूनिट जो आप मुफ्त और ये सब एक शब्द एक लाइन में बोल जाते हैं, वो तो सब ये भी बोल गए, तो जनता तो फिर आपको क्यों चुनेगी?
इन्होंने करा नहीं ना अभी तक कहीं। अगर इन्होंने कहीं किसी सरकार में कभी करा हो तब नहीं ना, हमने uttar pradesh में तो हम लोग लड़ रहे हैं, हमारा पहला चुनाव
करा तो आपने भी नहीं uttar pradesh में, uttar pradesh में नहीं, तो अब uttar pradesh में ये वही बात बोल रहे हैं।
देखिए, हमने uttar pradesh के अंदर जब हमारी सरकार थी, हमने सिंचाई के लिए बिजली फ्री दी, जितना ट्यूबवेल थे, नहरों बम्मा के पानी सब फ्री था, कोई आपासी नहीं थी, किसी से एक नया पैसा नहीं लिया, समझे।
है।
और
आप कह रहे हैं कि पहले से ही बिजली तो पहले से मुफ्त है।
अगर पहले से मुक्त है तो मैं इन लोगों सभी लोगों से पूछना चाहता हूँ कि जो 3.5 अगर ये लोग फ्री दे रहे हैं तो मुकदमे क्यों लिखे हुए हैं, वो आज उठा के देख लेना।
2017 से यही दे रहे हैं बिजली।
आप ठीक है, मुकदमे क्यों लिखे जा रहे हैं, ये भी एक बड़ा मसला है, ठीक है।
सन 2014 से।
लेकिन इसे में हम बता देते हैं कि आज जो ये कासगंज की एक विधानसभा सीट है जहां पर हम मौजूद थे, यहां पर तमाम नेतागण थे और इसके साथ ही जनता थी। हमने इनसे बात करने की कोशिश की और जानने की कोशिश की कि यहाँ पर समस्याएं क्या हैं और उस समस्याओं पर समाधान क्या है। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। एक बार जोरदार तालियां हो जाए कार्यक्रम समापन को लेकर। और बहुत खूबसूरती के साथ और बहुत शानदार तरीके से आप तीनों तमाम नेताओं ने हमारे सवालों के जवाब दिए और जनता के भी सवालों के जवाब दिए गए। इसी तरीके से यथावत यह यात्रा जारी है। चुनावी यात्रा में अगला पड़ाव क्या होगा आपको जल्द ही पता लग जाएगा। लेकिन उससे पहले एक बात कहना चाहेंगे कि चुनावी सर्वे क्या कुछ कहता है और क्या कुछ यहाँ की सियासत कहती है, क्या कुछ हवा कहती है, ये uttar pradesh बहुत जल्द जानने वाला है, क्योंकि मतपेटियों के जो द्वार हैं वो खुलने वाले हैं। लेकिन उससे पहले News World India का कार्यक्रम लगातार आप तक हर वो फीड, हर वो छोटी छोटी और हर वो एक खबर आप तक पहुंचाता रहेगा और इस सभी को देखने के लिए आप लगातार News World India के साथ जुड़े रहिएगा। धन्यवाद। जब समाजवादी पार्टी की सरकार थी, सब सारे थानेदार तो यादव हुआ करते थे।
वो सब यादव होते थे, लेकिन आज थाने कौन चला रहे हैं? आज थाने में कौन, उनके नाम क्यों नहीं बता रहे?
जो गड्ढे वाली है वो आपकी प्रस्तावित नहीं थी, जो बनी हुई है वो आपकी प्रस्तावित थी। मतलब मीठा मीठा खाया जाए, कड़वा कड़वा थूक दे हैं, काम करते रह जाएंगे, दिखा दिखा के वोट ले जाएंगे।
108 नंबर, 102 नंबर, 100 डायल, ये किसने चलवाई जिन्हें आप आज डीजल नहीं दे पा रहे हो?
2017 से पहले तब मुजफ्फरनगर के दंगे हुए, आगरा की बात करते हैं, कानपुर की बात कर देते हैं, कहते हैं कि जब 2017 के बाद हमारी सरकार बनी बीजेपी की, तब दंगा एक भी नहीं हुआ।
इस समय रोजगार पर बात क्यों नहीं चर्चा हो रही है, निजीकरण पर चर्चा क्यों नहीं हो रही है?
आपको नहीं लगता है कि मनीष हत्याकांड हो, इसके साथ कहीं की भी गोरखपुर की बात हो, आप कासगंज की बात हो, आप ठोकते ठोकते आम लोगों को ठोकने लगे। गलत करेगा उसको सजा मिलेगी, सजा कौन देगा? न्याय कानून प्रक्रिया है वो सजा देगी या फिर बीजेपी की सरकार जो है वो सीधे कहेगी ठोक दो?
तो बाबा की ठोको नीति है। अब इस समय ठोको नीति में वो कौन से पुलिस वाले हैं जो अभी थोड़ी देर पहले आप वो उसी बिरादरी का, वो उसी बिरादरी का जिसका पहले थाना चलाया वो यादव बिरादरी का।
मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आप बताइए किस बिरादरी, आप किस बिरादरी, किस बिरादरी का, किस बिरादरी का? यादव बिरादरी। मैंने तो पूछा ही नहीं, आप खामा खाम में तारीफों के पुल गढ़ दिए और फिर कहा किस बिरादरी का, कह रहे यादव बिरादरी का।
हाल में ही अल्ताफ का जुड़ा है, जिनके साथ एक कहीं ना कहीं गलत हुआ है, मैं ये समझता हूँ, क्योंकि अगर वो दोषी होता तो वो संभवतः सुसाइड नहीं करता।